आपने देखा होगा कि टॉइलेट सीट चाहे इंडियन हो या बेस्टन हो उसमें थोड़ा सा पानी जरूर भरा रहता है लेकिन आखिर ऐसा क्यों तो दरसल ये सिर्फ पानी नहीं होता बलके ये एक बाटर प्लग होता है जो कि टॉइलेट सीट के टैंक से और उसके पाइप उस टैंक में पाइप के थुरू अंदर चली जाती है और नया पानी फिर से एक नया प्लग बन जाता है अगर ये पानी टॉइलेट सीट में ना भरा रहे तो टॉइलेट सीट को यूज करना भी बहुत मुस्किल हो जाएगा